ओम शांति। आप सभी बहुत प्यार से कहें ओम शांति। दिल से कहिए, थोड़ा मुस्कुराकर खुशी से, उमंग उत्साह से, जोश से कहिए नमस्ते। हाथ कौन जोड़ेगा? वेरी गुड। नमस्ते। गुड मॉर्निंग। मॉर्निंग है क्या? तो फिर मॉर्निंग क्यों कहा? क्या बात है, जो जो मैं कह रहा था उसको आप आंख बंद करके कर रहे थे, ठीक है ना? चलिए गुड, ठीक है। क्या बात है, देखिए you have different kind of people, right? Too good. चलिए गुड इवनिंग। ओके, um, और आप सभी का इस सेशन में बहुत बहुत स्वागत है, स्वागत है और स्वागत है। एक बार ताली बजाइए। Very good. हम बस एक विषय को थोड़ा सा, आपका जो कैनोपी थीम है that is very interesting, spirituality in management. वैसे तो थोड़ा सा दोनों मिसमैच लगता है, मैनेजमेंट और अध्यात्म का जो समन्वय है, <clears throat> but what we actually mean here is it is applied spirituality. और मेरा एक छोटा सा मानना है, आप करेक्ट कर सकते हैं उस बात को, आ, कि आध्यात्मिकता का सिंपल डेफिनेशन है is to become good, good to yourself and for others. अगर ये भी कर लिया तो भी हम आध्यात्मिक कहला सकते हैं अपने आप, खुद भी सुखदाई खुद के लिए और दूसरों के लिए भी। You are pleasant to yourself and for others, for nature, for the society. By default हम सब आध्यात्मिक कहलाएंगे। रिलीजियस हैं या नहीं है पता नहीं, आध्यात्मिक ज़रूर हैं। मेरा दो तीन आपके लिए कंडीशंस है पाँच बजे तक के लिए। पहला कंडीशन, मैं यहाँ बैठ के बोलता रहूँ, बोलता रहूँ, बोलता रहूँ और आप वहाँ बैठ के ऐसे नहीं, तीन बार बोलेगा, मैंने भी तीन बार कहा, ठीक है। मैं यहाँ बैठ के बोलता रहूँ, बोलता रहूँ, बोलता रहूँ और आप वहाँ बैठ के क्या कहा? अच्छा अच्छा, सोते रहें, सोते रहें। हाँ, वैसे भी सोने और सुनने में ज़्यादा अंतर नहीं है बोलते।
इनके पास जस्टिफिकेशन भी है सोने का। <laughs> माताओं ने तो बस मेरा इंसल्ट किया, ये इंसल्ट पे नमक छिड़क रहे हैं, ठीक है ना। <laughs> टू गुड। मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अंतर है या नहीं है ना? तो मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, आपको मेरी बात सिर्फ सुनना नहीं है, सुनना, सोचना, विचार करना, उस पर थोड़ा चिंतन करना, फील करना, महसूस करना, फायदे का लगे, if it adds value to your management of life, management of your work, management of your time, फायदेमंद लगे तो उसको अडॉप्ट कर लेना, ना लगे तो वैसे भी छोड़ देना, ठीक रहेगा। वैसे भी मैंने भारत के लोगों की दूसरी विशेषता देखी है। मैंने देखा है कि भारत के जो लोग होते हैं ना, सुनते सबका है। ये साइड ना थोड़ा डेंजरस लग रहा है, ठीक है। आधा से ज़्यादा फिल इन द ब्लैंक्स तो आपको ही आता है मेरा, ठीक है ना। हम सुनते सबका है लेकिन करते अपना ही है। ये जो करते अपना ही है ना, तो फिर ये पूरा प्रोग्राम का कोई मतलब ही नहीं है। इफ्को ने आपको इतना मेहनत से यहाँ भेजा, तीन दिन का प्रोग्राम, यहाँ इतना ज़्यादा आपके लिए सुख सुविधाएं रखी, then it is a futile exercise. तो मेरा एक छोटा सा निवेदन है, आप भी मेरे साथ बात करिए, और अगर मैं कोई बात कर कह रहा हूँ तो उस पर भी आप अपने विचार रखें, ठीक है। तीसरी और अंतिम बात, थर्ड कंडीशन, जब भी मैं कोई आ, कुछ कंसेप्ट, कुछ आइडियाज़ को अपने ऑडियंस के सामने रखता हूँ, मान लीजिए आज तो हमारा वो विषय नहीं है, आपका आगे पूरे दो तीन दिन के प्रोग्राम में वो विषय है। मान लीजिए मैं ये मंच से आपको कंसल्ट नहीं करता हूँ, आपको पूछता नहीं हूँ, I just say it, और मैं कहता हूँ कि anger is not good. Suppose मैं ऐसा कहता हूँ, तो मैंने भारत के लोगों की विशेषताएं देखी है, जब भी मैं ऐसी कोई बहुत इम्पॉर्टेंट कोई कंसेप्ट ऑडियंस के सामने रखता हूँ, तो हमारे भारत के लोग, अगर मैं कहता हूँ गुस्सा नहीं करना चाहिए, तो हम भारत के लोग ऐसे करके रिस्पॉन्ड करते हैं। ये तो हुआ नॉन वर्बल रिस्पॉन्स, सॉरी, हिला करके, सिर हिला करके। अंदर भी एक रिस्पॉन्स चालू रहता है। आप लोगों का रिस्पॉन्स बता रहा हूँ, जब मैं कहता हूँ ना गुस्सा नहीं करना चाहिए, तो मैक्सिमम लोग हम्म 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 हम्म, और फिर है ना मन ही मन मेरे को देख करके सोचते हैं, एक बार तू इफ्को में आ जा, पता चल जाएगा बिना काम करे, हमारे डिपार्टमेंट में आ जा, बिना गुस्सा किए काम तो, बिना गुस्से किए काम तो हो ही नहीं सकता है।
यहाँ सब है ना दिग्गज ही बैठे हुए हैं, ठीक है ना, सब अपने अपने लॉज बना करके बैठे हुए। So I have a request, अगर आपको लगता है what Girish is saying is practically impossible, it can not be done, ऐसे थोड़ी ना होता है। और कई लोग तो मेरे बारे में ये भी सोच लेते हैं, इनको क्या पता मेरे बारे में, ये तो बस इनका तो काम ही कहना है, ओम शांति में रहते हैं, वाइट वाइट पहनते हैं, इनको घर नहीं है, परिवार नहीं है, हस्बैंड नहीं है, बच्चे नहीं है, काम नहीं करना है, इसको का टारगेट नहीं है इनको, ठीक है ना, ये तो बस एक ही चीज़ करते हैं, Om Shanti Om Shanti. So maybe it is possible for me but equally not possible for you. अगर आपको ऐसा लगता है कि मैं ऐसी कोई बात कह रहा हूँ तो please raise your hand and you can abruptly stop me and say this is not possible Girish भाई। जो चीज़ पॉसिबल ही नहीं है वो बता करके क्या फ़ायदा। वैसे भी आप लोग बहुत स्मार्ट हैं, सुनते सबका हैं, ठीक है ना। तो ये जो अपने मन का है ना वो मेरे साथ शेयर करिएगा, ऐसा छोटा सा रिक्वेस्ट है, ठीक है। हमारा जो is all the three things is okay, good, I will be very happy if you also participate with me. आज का हमारा विषय है हैप्पी लाइफ स्टाइल। <clears throat> वैसे हैप्पीनेस, लाइफ और स्टाइल, ये तीन डिफरेंट वर्ड्स हैं, इस पर थोड़ा सा विचार करेंगे। सबसे पहले हैप्पी को समझते हैं, या happiness as an emotion, as a state of mind को थोड़ा सा समझते हैं। आप लोग कंफर्टेबल हैं हिंदी और इंग्लिश में? कोई प्रॉब्लम कि मैं ज़्यादा हिंदी में बोलूँ, ज़्यादा इंग्लिश में बोलूँ? मिक्स ठीक रहेगा भाई साहब? बहुत अच्छा। ये सचमुच ही डेंजर जोन है, ठीक है ना। पता है लोगों को शुद्धता का ज़माना नहीं रहा, आज सबको मिक्स ही पसंद है, ठीक है ना। गाना तो रीमिक्स हो गया है, खान सिनेमा भी मिक्स हो गया है, भाषा को भी भाई साहब बोल रहे हैं मिक्स ही चलेगा, ठीक है। चलिए, पहला प्रश्न, आप मेरे आइडियाज़ को स्क्रूटनाइज करिएगा, इवैल्यूएट करिएगा, put it into every dimension of human life. आप मेरे साथ कर सकते हैं, मैं भी ऐसे ही करने वाला हूँ, ठीक है। सो माय फर्स्ट क्वेश्चन, मैं प्रश्न इसीलिए नहीं पूछ रहा हूँ to check your intelligence, it is just to evolve the discussion, ठीक है। And I know very well आप बहुत ही सम्मानित, बहुत ही प्रतिष्ठित, बहुत ही इंटेलेक्चुअल ऑडियंस मेरे सामने बैठे हैं। It is just to kick start the whole process of discussion. First question, happiness. What is the basis of happiness? Happiness का आधार क्या है?
अच्छा
Internal bliss
सर, मेरा बच्चा सुनता नहीं है घर पे, बहुत प्यार से कहा, उसने नहीं समझा, और मैंने उसके जीवन को संवारने के लिए लगाया उसको दो खींच के, डांटा भी। ये कर्म करने के बाद खुशी होगी?
ये तो है।
तो कर्म, then be specific, what कर्म?
कर्म मीन्स जैसे हम लोग सीईओ में हैं तो हमको जो मार्केटिंग का है तो जो कर्म करते हैं जो अचीवमेंट है उससे खुशी मिलती है।
Internal bliss.
वो कर्म।
ओके,
बच्चे का जो आप बोले तो बच्चों को तो आजकल टोकना ही नहीं चाहिए।
क्या बात है, पीड़ित पप्पा है, ठीक है ना, <laughs> विद ड्यू रिस्पेक्ट।
मन के आनंद की स्थिति को
मन के आनंद की स्थिति, उसका आधार क्या है?
नहीं, जब अपने हिसाब से कार्य ना हो तो फिर गुस्सा आता है, और जब अपने हिसाब से कार्य हो जाता है तो खुशी होती है।
Balance of mind and intellect.
जी, तो खुशी का आधार
वो मन के आनंद मतलब अपने हिसाब से जब काम हो, हमारे हिसाब से हो।
जिंदगी में मेरे हिसाब से काम होगा तो मतलब खुशी नहीं रह पाऊंगा sir.
Balance of mind and intellect.
One by sister, या
Balance of mind and intellect.
balance of mind and intellect, can you be very specific? Example दे सकते हैं?
Suppose if in any situation, any event may come, one person may react to it, other will respond to it.
Hmm,
If you are responding it to it, then you will remain happy.
Okay, सो आपके अनुसार किसी भी परिस्थिति में रिएक्ट ना करो, सिर्फ रिस्पॉन्ड करो। ओके, गुड सिस्टर, एक minute please raise your hand so that. हाँ सिस्टर बोलिए,
Expectations कम होंगी तो हैप्पीनेस ज़्यादा होगी।
आप मुझे ज्ञान दे रहे हैं या अपने बारे में कह रहे हैं?
अपने बारे में
अच्छा, मुझे कभी-कभी डाउट लगता है कि मैं सुनने वाला हूँ कि सुनाने वाला हूँ, ठीक है। आप लोग इतने अच्छे अच्छे जवाब हैं ना, माय गॉड, मतलब मेरे को तो लगता है टॉपिक आप ही, you are doing justice to it, you get such wonderful answers. हाँ बताइए।
भुगत होगी है, भुगत है, भुगत होगी है, भुगत क्या है?
हाँ जी, सचमुच this is a no fly zone, ठीक है ना।
Perhaps being content is the basis of happiness.
Sir once again I didn't hear you.
Perhaps being content.
Okay, being contented is happiness. I, I like to ponder over it, ठीक है। Uh, मैं एक बार ऐसे ही प्रोग्राम, हाँ सिस, मात, सिस्टर बताइए,
इंटरनल ब्लिस, अपने अंदर की जो खुशी है, जिसे हम शायद परमात्मा का नाम भी देते हैं या कुछ वो रूहानी खुशी।
उसका आधार, इंटरनल ब्लिस का आधार,
इसका मतलब ये है कि अगर हम एक चीज़ को अंदर आत्मिक तौर पे जितने सबकॉन्शियस माइंड में हम उस चीज़ को खुशी को फील करते हैं, तो वो खुशी अपनी तरह की अद्भुत और रूहानी खुशी है। मैं हैप्पी महसूस करूँगा।
बहुत अच्छा, टू गुड सर। लास्ट, हाँ ए, ए, हाँ जी, आपका बता दीजिए सर।
अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग हो सकता है। जैसे कोई छोटे बच्चे के लिए एक बैलून भी हो सकता है, हमारे लिए कुछ है।
बहुत अच्छा, ठीक,
हम जब किसी कार्य को करने के लिए सेल्फलेस होते हैं तो हमें कंटेंटमेंट मिलती है।
वो एक रियल हैप्पीनेस है कि हम अनसेल्फिश वे में किसी के लिए कुछ करें और उससे हमें एक आगे खुशी।
ठीक, too good. Last answer sir.
Humanitarian approach एक भी बात मानविकता के आधार पर हर काम करना।
Humanitarian, ठीक है, गुड। मैं बस एक दो जगह थोड़ा star, too good sir, conditions बताता। किसी ने कहा कंटेंटमेंट, सेटिस्फैक्शन,
हमारी जो चाहत है वो हमें जब मिल जाती है तो खुशी होती है, आत्मीय आधार पर।
बहुत बहुत अच्छा, ठीक है ना। कंटेंटमेंट को मैं थोड़ा सा पॉन्डर करना चाहता हूँ। रूहानी आत्मीयता और जो हमको चाहिए वो प्राप्त हो जाए, मानवता, ये सब थियोरेटिकली बहुत अच्छा लगता है। मैं दिल्ली में एक कॉर्पोरेट ऑफिस में मैं प्रोग्राम कर रहा था, वहाँ भी मैंने यही पूछा, ठीक है। तो किसी ने कहा contentment, there was a lady who said contentment. मैंने कहा मैडम आपके यहाँ पर आपके एचआर हेड बैठे हैं क्या? So she said yeah the first row second person is our HR head. मैंने कहा सर अगले महीने का सैलरी मैडम को कंटेंटमेंट देना, H D F C bank का cheque, N E F T transfer is satisfaction. तो जैसे मैंने ये कहा ना, वो मैडम ने कहा नहीं नहीं पैसा भी चाहिए। आपको नहीं लगता ये सब theoretically making lot of sense, but there is a mismatch between what I think and what I do? आपके बच्चे को कहना, क्योंकि आपने यहाँ बहुत अच्छा अच्छा ज्ञान दिया मुझे, अपने बच्चे को कहना सेटिस्फैक्शन के लिए पढ़, कितने भी मार्क्स है ना कोई बात नहीं।
कि हम तो ऐसे ही पढ़े बस, हम तो सेटिस्फेक्शन के लिए ही पढ़े, हमारे तो पिताजी ध्यान नहीं देते थे क्या पढ़ रहे हो।
हाँ जी, वो आपके पिताजी की महानता थी सर। आज के पिताजी लोग हैं ना, बच्चों को लेके स्ट्रेस पे है, ठीक है ना। जितने भी बड़े लोग यहाँ बैठे हैं ना, आपके पिताजी को पता ही नहीं था कि दसवीं बोर्ड का एग्जाम लिख रहा है या बारहवीं बोर्ड का एग्जाम लिख रहा है। जो भी बने अपने दम पर बने। लेकिन आज के माता पिता का हाल थोड़ा बेहाल है। नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ने वाले बच्चे के मम्मी पापा कहते हैं अगले साल हम छुट्टी पे नहीं जाएंगे, अगले साल शादी पे नहीं जाएंगे, अगले साल ऐसे सब टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि मेरा बेटा नाइन्थ स्टैंडर्ड में है, अगले साल टेंथ बोर्ड है। बच्चे को नहीं पता होता टेंथ बोर्ड क्या है, लेकिन मम्मी पापा के हाल सा-, हाल चाल से एक चीज़ उसको पता चल जाता है, अगले साल कुछ खतरनाक होने वाला है। आपके सामने, क्योंकि आपने बच्चे की बात कही इसीलिए पूछता हूँ, आप अपने बच्चों के बारे में बताइएगा, अपने बारे में नहीं बताइएगा। सेकेंड स्टैंडर्ड का बच्चा एग्जाम लिखने जाता है, टेंथ बोर्ड एग्जाम का स्टूडेंट एग्जाम लिखने जाता है। Please tell me who will have more fear of exams? Tenth board. Swami Vivekananda said, where is satisfaction, where is आत्मीय प्यार, वेयर is humanity? और ये सब हमारा फर्ज है इस बच्चे को सिखाने के लिए। It is not only meant for you, it is also meant to create a wonderful society. क्योंकि जीवन का परम उद्देश्य है खुश रहना। हम लेकिन बच्चे को क्या बता रहे हैं? पढ़ पढ़, अच्छे मार्क्स ला, तब जाके तू कमाएगा, तब तू इंडिपेंडेंट बनेगा, तब जाके तू खुश रहेगा। लेकिन यहां बहुत अच्छा अच्छा ज्ञान दे रहे हैं मुझे।
So there is a mismatch. मैं आपके बारे में नहीं कर रहा हूं। This is how we live our life and that's precisely the reason I say we don't live a happy lifestyle. हमारा है ही नहीं है, हमारा लाइफस्टाइल कुछ और है। Theoretically does it makes lot of sense. बच्चे को हमने कभी कहा सेटिस्फैक्शन के लिए पढ़, कितना है तेरा स्कोर? अच्छा वो कहे पापा मैं सेटिस्फैक्शन के लिए पढ़ूंगा तो भी हमारे लिए गले से नीचे नहीं उतरेगा बात। प्लीज बताइए what is the basis of happiness?
Positive thinking.
Oh too good. मैं आपको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट करता हूँ चीज़ों को, ठीक है? देखना, गिरीश भाई को प्यास लग रहा है क्योंकि मैं आपसे काफ़ी देर से बात कर रहा हूँ, मुझे थोड़ी पसीना भी आ रहा है, ठीक है? मैं थोड़ा थका हुआ भी हूँ। आप थके हुए नहीं हैं, आप थोड़ा आराम करके आए हैं, आप पानी वानी पी करके आए हैं, शायद आप चाय पी करके भी आएंगे। You are relaxed, I am not. मैंने सारिका बहन को कहा दीदी मुझे बहुत प्यास लग रहा है। दीदी ने कहा nothing to worry, and she offers me a glass of water. और वो वाटर सिर्फ ग्लास ऑफ वाटर नहीं होता है, she makes it little you know tasty. आधा नींबू को भी निचोड़ती हैं, उसमें थोड़ा नमक और थोड़ा एक स्पून शक्कर भी, makes it little tasty also. And the beauty of Brahmakumaris is, सिर्फ दीदी मुझे नहीं देती है, आप सबको भी नींबू पानी, सेम फ्लेवर्ड वाला नींबू पानी। आप भी नींबू पानी पीते, मैं भी नींबू पानी पीता हूँ, ठीक है? गिरीश वर्सेस आप में किसको ज्यादा नींबू पानी पीने का सुख प्राप्त होगा? गिरीश को। क्यों?
जरूरत आप
जरूरत थी, प्यास थी। कैन आई कंक्लूड, सुख की प्राप्ति के लिए पास प्यासा होना जरूरी है। आपको कम सुख क्योंकि आपको कम प्यास, प्यार का प्यास। पानी was just an example. Thirsty is a physical need, यहां भी तो बहुत सारा नीड है। सम्मान का प्यास, मेहनत मैंने किया, सिंसियर मैं था, ऑनेस्ट मैं था, अवार्ड साहब लेके चले गए।
तो कहावत बनी ना सर इसकी, अंडा मुर्गा अंडा का पक्की कहावत इसीलिए बनी।
हाँ जी, हाँ। प्रश्न, what is the basis of happiness? Need, पैसे का प्यास, प्यार का प्यास, एक्सेप्टेंस का प्यास, सोशल एक्सेप्टेंस, प्रोफेशनल एक्सेप्टेंस, घर में एक्सेप्टेंस, ये सब प्यास ही है ना। और कब पूरी होगी?
फुलफिलमेंट
ये सब फ्रस्ट्रेशन हो जाएगा इतनी सारे प्यार से।
हाँ, ऐसे ही हैं सब लोग, सारी दुनिया, we are all heading towards it. And the good news is sir, हम अपने नेक्स्ट जनरेशन को भी बना रहे हैं frustrated. You may be an exception, but by and large I handle people. आप आई आई टीज चले जाओ, कोटा चले जाओ, the number of suicide cases, newspaper में number of suicide cases going down और going up, mental cases going up. आपको बताऊं, थोड़ा सा ड्रॉबैक बताता हूं। NIMHANS Bangalore, one of the best institutes of India, they registered an official case of Netflix addiction. Can you beat it? Netflix करके कोई ऐप है, उसमें मूवीज और वो सब आप देख सकते हैं। गुटखा, तंबाकू, शराब, सिगरेट का जमाना गया, आज addiction is PUBG addiction.
WhatsApp addiction तो
And you know what psychologist say? This is more dangerous than gutka तंबाकू। क्यों? गुटखा तंबाकू सिर्फ आपके यहाँ को द-, बर्बाद करेगा या यहाँ के को बर्बाद करेगा, ये तो फिर भी ठीक रहेगा। एटलीस्ट एक समय ये रियलाइजेशन आ जाएगा कि मैंने गलती की है, अब भोगो बेटा, अब अंतिम समय को प्यार से खुशी से बिता लो। लेकिन यही खराब हो गया ना, तो ये तो हम घर वालों को भी परेशान करके छोड़ देते, because my mental health is not okay. वैसे मैं बता रहा हूँ, मैं इंडिविजुअली नहीं पॉइंट कर रहा हूँ। What is a generalized you know understanding of how the society is, where it is all heading for. I will make it little more complicated. मैंने तो नींबू पानी पी लिया, आह मुझे बहुत अच्छा लगा, करंट दौड़ गया, ठीक है, और दीदी ने मेरे चेहरे की खुशी देख ली। और भारत में हमारी जो बहनें और माताएं हैं ना, विमेन इन इंडिया, वो बहुत वंडरफुल होते हैं। पता है, वो सुख देने के लिए ही शायद उनका जन्म होता है। जैसे ही दीदी ने मेरे चेहरे पे वो खुशी देखी कि मेरा प्यास बुझ गया, before I finish my first glass of नींबू पानी, she was ready with the second glass of नींबू पानी। और लीजिए, प्यार से खिला खिला के ही मेहमान को छोड़ते, खुशी ऐसे करते। मैंने कहा दीदी बस अभी नहीं चाहिए। बोला नो नो, आप इतना देर से बातें कर रहे हैं, कितना प्रोग्राम करते, please have another glass of नींबू पानी। मैंने कहा थैंक यू, ओके, अब लाए हैं तो मैं पी लेता हूँ। सेकेंड ग्लास नींबू पानी पिया। प्रश्न नंबर टू, सेकेंड ग्लास नींबू पानी पीने का सुख पहला ग्लास नींबू पानी पीने जितना ही सुख रहेगा या कम हो जाएगा? Good. So, so question number two, happiness should be an always phenomena or a sometimes phenomena?
लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न मनुष्य ने बनाया सर। मैं हैप्पीनेस के बारे में पूछ रहा हूँ। हैप्पीनेस ऑलवेज होना चाहिए या समटाइम्स होना चाहिए?
होना चाहिए लेकिन
नहीं, वो अलग बात है। आएगा समटाइम ही, मतलब आपकी मान्यता है कि जीवन में सुख दुख होगा, वो मैं पूछ रहा हूँ। जीवन सुख दुख का खेल है या सदा सुख का खेल है?
एक लग जाएगा तो दूसरा गया खत्म है।
जीवन रात और दिन का खेल है, हार और जीत का खेल है, सुख दुख का खेल है या सदा सुख का खेल है? अच्छा, जो लोग समझते हैं सुख दुख का खेल है, रात दिन का खेल है, हार और जीत का खेल है, हाथों पर उठाइए। क्या बात है, गुड, थैंक यू। जिनको लगता है no happiness is an always phenomena, वो जरा हाथों पर उठाइए। चलिए, तीन चार लोग हैं, ठीक है। जिन्होंने अभी तक हाथ नहीं ऊपर उठाया है, कृपया करके हाथ ऊपर उठाएं। ये कौन सा कैटेगरी है? <laughs> This is the most dangerous category, ठीक है ना? ये तो थर्ड कैटेगरी है ना। ये पता है मुझको क्या पूछ रहे हैं? तू बता, हमको क्यों पूछ रहा है, हम तो यहाँ सुनने के लिए आए हैं। I mean you tell.
Can
हाँ जी,
I really correct that we want that we should always be happy, but sometimes it comes, but we try to remain by maintaining.
see, my question is not your ability, my question is what it should be.
It should be, it should, we should, it should be happy always.
Maximum लोगों ने नहीं कहा। एनीवे, आपको मैं एक दूसरा प्रश्न पूछता हूँ, ठीक है? पूछूं? आप प्लांट में भी काम करते होंगे, you know, IFFCO is manufacturing all chemicals, right, fertilizers. आपके फैक्ट्री में safety is an always phenomena और समटाइम्स फिनोमेना? क्या बात है, यहां तो आपको कोई डाउट नहीं आ रहा है। क्यों?
जीवन सुरक्षित रहे।
हाँ, और जीवन, जीवन सुरक्षित रहे मतलब सरवाइव कर जाए सर। हाँ हाँ हाँ, जिंदा रहें, जिंदा रहें, करेक्ट।
जिंदा रहे।
लाइफ के लिए happiness is the most beautiful safety. और उस सेफ्टी का हमारी मान्यता पता है क्या? कभी कभी, क्योंकि जीवन है तो सुख और दुख है। फैक्ट्री है, एक मिनट, फैक्ट्री है, लोग हैं, प्लांट है, मशीन्स है, इलेक्ट्रिसिटी है, तो फिर तो एक्सीडेंट होना ही है।
होना ही है क्या? What do we strive for? होता होगा, मैं वो नहीं बोल रहा हूं कितने लोग कितने सेफ्टी मेजर्स को फॉलो करते हैं, वो डिफरेंट लेवल्स हैं। My question is, what is the understanding of safety? Absolute. Wonderful sir, I love that word. जीवन भी एब्सोल्यूट सुख होना चाहिए, लेकिन हमारी मान्यता ये हो गई है, बस इसी चीज को यहां आकर, that is what spirituality in management is all about. We have all, with due respect, we have certain models and we operate our life with those models. And the irony of human life is we don't know that we operate out of flawed models. उदाहरण दूं, वियर्ड उदाहरण देता हूं, सब उल्टा ही उदाहरण दूंगा। मेरा जो बड़ा वाला बेटा है, फर्स्ट ईयर इंजीनियरिंग, उन्होंने मुझसे कहा पापा मुझे भी ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई करना है, क्रॉस that age limit. मैंने कहा प्लीज़ अप्लाई, ऑलरेडी वो गाड़ी चलाना जानता भी है, तो मैंने कहा तो अप्लाई कर। बोला नहीं आपको तो ट्रैफिक पुलिस कमिश्नर की पहचान है नवी मुंबई की। मैंने कहा या Mister Patil is a very good friend of mine, I do lot of programs with them. तो उन्होंने कहा आप जरा फ़ोन कर दो। मैंने कहा बिल्कुल करूंगा, तेरे लिए नहीं करूंगा तो किसके लिए करूंगा। I immediately called up Mister Patil and said sir ऐसा ऐसा है मेरा बेटा, तो आप जरा फ़ोन कर देना। उन्होंने कहा ठीक है। सो नवी मुंबई के जो आरटीओ है इंस्पेक्टर को फ़ोन कर दिया, बोला ऐसे गिरीश हैं, उनका बेटा है, फलाना फलाना आएगा, you handle it, ठीक है। और जैसे ही मेरा बेटा गया ड्राइविंग टेस्ट के लिए, वो जो इंस्पेक्टर था इतनी डिटेलिंग में उससे प्रश्न पूछता था कि वो मेरा बेटा जवाब ही नहीं दे पाता था। बोलता ये भी पढ़ के आ, ये भी पढ़ के आ। छः महीने तक ही स्ट्रगल्ड। छः महीने के बाद वो मेरे पास आकर बोलता है मुझे पता चल गया मुझे ड्राइविंग लाइसेंस क्यों नहीं मिल रहा, आपकी वजह से। बोला वो किसी और को नहीं पूछता है प्रश्न, बस मुझे ही पूछता है, इतना डिफिकल्ट डिफिकल्ट प्रश्न पूछता है। मैंने कहा आप ही ने कहा था फोन करने के लिए, तो मैंने तो कर दिया था phone. You know he struggled for two years to get a driving licence. और वो अपना सेमेस्टर एग्जाम के लिए इतना सीरियसली और एफिशिएंटली नहीं पढ़ रहा था जितना वो ड्राइविंग लाइसेंस के लिए पढ़ रहा था, क्योंकि उसको गाड़ी कॉलेज में लेके जाना है, दोस्तों को दिखाना है और बिठाना है, घुमाना है। And after two years of hard work finally he got the driving licence. और जिस दिन उसको ड्राइविंग लाइसेंस मिलने का टाइम आया ना, तो वो इंस्पेक्टर ने उसको कहा बेटा हम बहुत शर्मिंदा हैं, सॉरी, आपको हमने बहुत तकलीफ दिया। और वो दो साल के अंदर वो पीएचडी कर सकता था, रूल्स, रेगुलेशन, साइन, सिंबल, सब चीज का। He could have got a PhD in traffic rules. और बोला आपके जो पिताजी हैं ना, वो बहुत अच्छे व्यक्ति हैं और आपको अभी नहीं समझ में आएगा, लेकिन भविष्य में समझ में आएगा कि आपके पापा कितने अच्छे व्यक्ति हैं।
एंड फाइनली उसने उसको ड्राइविंग लाइसेंस दिया। मेरे बेटे ने ड्राइविंग लाइसेंस को अपनी जेब में रखकर कहा, और वो इंस्पेक्टर ने कहा बेटा always safe drive, safely drive your car. तो मेरे बेटे ने कहा नहीं अंकल, कभी कभी एक्सीडेंट करूंगा, क्योंकि कभी कभी दुख चलता है ना, कभी कभी गुस्सा भी चलता है, कभी कभी रोना भी चलता है, कभी कभी परेशान भी चलता है। हेलो, बट फैक्ट्री में, ट्रैफिक में safety is an always phenomena. Question, success is an always phenomena और समटाइम्स फिनोमिना? क्या बात है। हाँ जी, आपका बेटा आकर कहे पापा नाइन्थ स्टैंडर्ड तक मैं हमेशा फर्स्ट रैंक आया हूं, जीवन सुख और दुख का खेल है। और कई लोग तो मुझे बहुत अच्छा अच्छा डायलॉग सुना देते हैं, पता है क्या कहते हैं, जब तक दुख की अनुभूति नहीं होगी ना तब तक सुख का महत्व नहीं पता चलेगा। उन लोगों के लिए बताता हूं, आपका बेटा आकर कहता पापा नाइन्थ स्टैंडर्ड तक मैं हमेशा फर्स्ट आया हूं, फर्स्ट आने का महत्व समझ में नहीं आ रहा, इसीलिए दसवीं में एक बार फेल होकर देखता हूं। आप कहेंगे वेरी गुड, राइट।
और फेल होना कठिन, अगर वो फर्स्ट आया तो फेल वही
तो सर अगर सुख होता है तो फिर दुखी क्यों होते हो? अगर सुख की अनुभूति की है, टेस्ट किया है, अगर लत लग चुकी है, आदत हो चुकी है, तो फिर दुखी क्यों होते हो? Then why cry, why frustrate, why get irritated, why complain, why become hopeless, why helpless, why depression, why frustration, why किसी और की सफलता को देखकर जलन होता है?
दुख तो अनवांटेड है ना।
वांटेड अनवांटेड की बात नहीं कर रहा हूं, ऑलवेज फिनोमिना और sometimes phenomena. Let us check that first.
कभी कभी सक्सेसफुल टेकिंग ग्रांटेड ले लेते हैं।
दुख और दुख तो दो चीजें हैं, आना है।
हाँ, हाँ जी,
दुख और दुख तो दो अलग चीजें हैं, उनको आना है। आपकी अनुभूति क्या है इसकी बात नहीं हो रही।
आप कैसे रिस्पॉन्स करते हो, कैसे अडॉप्ट करते हो?
वो आप उसको कैसे लेते हैं, ट्रीट करते हैं, ये अलग बात।
तो आपके जीवन में सुख और दुख का आधार कौन?
वो तो हमारे कर्म आते जाएंगे, काम होते रहेंगे, कभी सुख होगा कभी दुख होगा, कभी
सुख होगा दुख।
क्यों
आप है ना दुख को परीक्षा का, मेरा बेटा कहता है मैं दसवीं के बोर्ड एग्जाम में मैथमेटिक्स का पेपर नहीं लिखूंगा क्योंकि मैथमेटिक्स मुझे बहुत दुखी देता है। Is it okay? Maybe my wife is that mathematics paper, maybe my office is my mathematics.
आने की बात है। आप चल रहे हैं,
हाँ जी,
आप बड़े आराम से बड़े नियम से चल रहे हैं, दूसरा पीछे से आया आपको धक्का मार दिया, चोट लगेगी, तो दुख तो ये है, लेकिन अब आप उसको किस तरह अनुभूति ले रहे हैं।
वही मैं पूछ रहा हूं, आपका लाइफ का डेफिनेशन कौन डिसाइड करेगा? हाँ, तो अब बताइए, प्रश्न, सुख का आधार कौन? क्या बात है। अब इसमें फिर सब कुछ आ जाता है। मैंने जितना समझा, I make it more complicated. Theory of diminishing marginal utility theory sir. दीदी ने तीसरा ग्लास, चौथा, गुस्सा नहीं दुख, दीदी पे गुस्सा नहीं कर रहा सर, ठीक है, वो थोड़ा और एक्सट्रीम है। अब मुझे तो उल्टी आ जाएगा ना। My fifth glass of नींबू पानी is causing me pain. The first glass of नींबू पानी was giving me happiness. Now ये नींबू पानी को आप किसी भी चीज से रिलेट कर लीजिए and it applies the same. अब मुझे जो तकलीफ इस बात की होती है कि हम अपने नए जनरेशन को भी इसी आधार से सिखाते हैं। This is how we motivate people and there is nothing called as intrinsic factors. It's everything is driven by extrinsic factors. सुख का आधार मैंने जितना समझा है, मैं गलत भी हो सकता हूँ, आप उस पर सजेशन भी दे सकते हैं। सुख का आधार है सत्य ज्ञान, is the true knowledge of life. And unfortunately ये जो ट्रू नॉलेज है which my parents should have taught me, which my teacher should have taught me, which my elder should have taught me, they didn't actually. उसको थोड़ा सा समझते हैं। मेरे जीवन में चैलेंजेस बहुत सारे आ सकते हैं सर। आपने जो दुख शब्द किया ना, मैं उसको दुख वर्ड नहीं यूज करता हूं, मैं उसको कहता हूं परिस्थितियां, people, challenges, situation which may not be as per my terms, जैसे मैं चाहता हूं वैसा ना भी हो, जिसको हम प्रतिकूल परिस्थिति कह सकते हैं, which is not comfortable for me, which is not pleasant for me. इन सब परिस्थितियों में I will give you an example. मेरी माँ को सडनली थोड़ा सा एक यहाँ पे लंप हुआ, दो हफ्ते के अंदर डॉक्टर ने कहा she is in the final stage of cancer. This is how life is. Yeah, it can come to you, it can come to me. Just because I'm white, white, just because my Brahma Kumari is 22 years, doesn't mean कि ये challenges नहीं आएंगे। और जैसे सर ने कहा मैं गाड़ी चला के जा रहा हूँ, I follow traffic rules, पीछे से आके दूसरे ने आके गाड़ी को टक्कर मार दी। This is a challenge. Question, Sachin Ramesh Tendulkar batting करने जाएगा तो ऑपोजिट टीम वाला bowler Lasith Malinga, Brett Lee, Shane Warne, Muttiah Muralitharan, Shoaib Akhtar धीरे गेंद डालेगा? बिल्कुल तेज डालेगा। ये सचिन तेंदुलकर की काबिलियत है कि वो किस प्रकार उनको मार मार के हंड्रेड हंड्रेड्स बनाता है। He becomes a hero of the whole world. इसी तरह क्या मैं अपने जीवन का हीरो नहीं बन सकता हूं?
परिस्थितियां आएंगी, लेकिन उन परिस्थितियों को मैं किस प्रकार से सामना करता हूं, और अगर वो सामना करने में मेरी मन की स्थिति, अगर रियल अंडरस्टैंडिंग ये है कि it is an always phenomena, then probably I can strive for it. और अगर मैं कहता हूं दुख तो होगा, इसका मतलब मैंने क्या कर दिया पता है, अपनी स्टेट ऑफ माइंड की खुशी को मैंने परिस्थिति के ऊपर डाल दी, क्योंकि इनकी वजह से ऐसा हो रहा है। And it's a very flawed model. Sachin Tendulkar को रमाकांत आचरेकर ने कभी नहीं कहा तेरे को छह गेंद यॉर्कर लेंथ आएगा ना तो तू कुछ नहीं कर पाएगा। रमाकांत आचरेकर सचिन तेंदुलकर को, सचिन तेंदुलकर अपने प्रैक्टिस में the love for the game of cricket, वो उसको एक कदम बढ़ा के या तो फुल टॉस बना के मारेगा या एक कदम पीछे हट करके उसको फ्लिक करेगा। That is the capability and competency and skill of Sachin Ramesh Tendulkar, because he is a hero as far as cricket goes. Similarly friends, whether you and I can become the hero of my life, हम एक कदम पीछे एक कदम आगे फुल टॉस बना करके, चैलेंजेस तो आएंगे। मैं चैलेंजेस के बारे में नहीं कह रहा था, मैं तो खुशी के बारे में पूछ रहा था। विपरीत परिस्थितियों में भी मेरी मन की स्थिति ये तो मेरे हाथ में है ना। What happens around you, what happens around me can be determined by somebody else, may may not be in my control, but what happens within me, there should be only one person who should determine it. बस यही है। यहाँ आप तीन दिन आए हैं, इसी चीज पर हम बहुत अच्छी तरीके से फोकस करेंगे। And if I can activate, if my self awareness बहुत ज़्यादा है, आंतरिक शक्तियों को मैं अपने जो अवचेतन मन को, सबकॉन्शियस माइंड को एक्टिवेट कर सकता हूँ, तो हम और आप हैं ही सचिन तेंदुलकर, हम और आप हैं ही डायमंड, हम इतने अच्छे हैं। मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुना दूं, just a story, not real. एक गांव में दो पड़ोसी, ऐसे तो बहुत सारे घर थे बट दो पड़ोसी थे, आजू बाजू उनका घर था। एक पड़ोसी क्या करता था, वो अपने घर के सामने के जो आंगन होता था, जो सामने का कोर्टयार्ड, वो स्वीप करता था, उसको झाड़ू लगाता था, उसमें कूड़ा करकट पत्ती वत्ती जो भी होता था टोकरी में भरता था, बाजू वाले के दरवाजे के सामने, घर के सामने जाके डाल देता था। और ये पड़ोसी जब सुबह सुबह दरवाज़ा खोलता था, देखता कूड़ा करकट, उसको वो बहुत प्यार से उसको साफ कर देता था। एक दिन कचरा डाला, दो दिन, चार दिन, एक हफ्ता, दो हफ्ता, चार हफ्ता, एक महीना, एवरी डे ये व्यक्ति सुबह सुबह कूड़ा करकट इसके घर के सामने, और ये बड़े प्यार से उसको साफ कर देता था। And it kept on happening after six months. और ये जो व्यक्ति है ना, इसको रिंचक, not even an iota of irritation, frustration.
किसी और के द्वारा मेरे अंदर की स्थिति, किसी और के द्वारा मेरी अंदर की स्थिति डिस्टर्ब होती है और मेरी अंदर की स्थिति कोई दूसरा व्यक्ति अगर कंट्रोल करता है, ये मानव जीवन की सबसे बड़ी गुलामी है। We just celebrated Independence Day. Where is in, independence? Everything is out. You go, are good to me, then I am also good. You respect me, then my life is good. You don't challenge me, then I am pleasant. You appreciate me even if I make mistakes, then mama is okay. Then mama is motivating. But अगर आपने मेरी छोटी सी गलती को भी आपने बड़ा चढ़ा के बोल दिया, आप माफ नहीं कर सकते, तो I can go down. My state of mind can, मैं लो फील कर सकता हूँ। ये कौन सा मानव जीवन है और कौन सा मानव जीवन को हम, कौन सा मैनेजमेंट है ये? इफ आप अगर पोजिशनल लीडर हैं, आपके नीचे पचास लोग हैं, then it is your primary responsibility to emphasize that how life has to be led, how you have to conduct and create a corporate culture in your department. अगर आप माँ हैं तो आपके दो बच्चों को ये सही शिक्षा देना हमारा और आपका ही फर्ज है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है। छह महीने के बाद मौसम बदलता है, गर्मी का सीजन आता है, ये वाले पड़ोसी के घर के सामने एक बहुत बड़ा आम का वृक्ष, उसमें बड़े अच्छे फलदार, वेरी लशियस जूसी मैंगोस, और ये उसको बहुत प्यार से उसको तोड़ता है और दूसरे दिन टोकरी भर करके मीठे मीठे आम इसके घर के दरवाजे के सामने रख देता है। यह व्यक्ति जैसे ही दरवाजा खोलता है, इसको दिखता है कि वो कल तोड़ रहा था, इसको समझ में आ जाता है ये पड़ोसी का ही काम है। उसको बहुत आत्मग्लानि होती है, उसको बहुत बुरा लगता है, मैंने क्या किया इसको, सिक्स मंथ्स मैंने इसको परेशान किया, and finally look what is he doing to me. उसको थोड़ा बुरा लगता है, वो तुरंत पड़ोसी के घर का दरवाजा खटखटाता है और कहता है, sir I am very sorry. Sorry शब्द भी शायद इसमें इतना दम नहीं है, मैं कैसे आपको माफ़ी मांगू मुझे समझ में नहीं आ रहा है, मैंने आपको क्या समझा और आप क्या महान पुरुष निकले, आप में कितनी दिव्यता है, आप कितने ग्रेट हो, you are too good sir, you have got real human values, too good. और मैं कैसे क्षमा मांगू ये भी मुझे समझ में नहीं आ रहा, मैंने आपको इतना परेशान किया, लुक आप मुझे फल दे रहे हो। तो पता है ये पड़ोसी क्या कहता है, मैं महान वाहन नहीं हूँ, मैं ग्रेट भी नहीं हूँ, और तुम जो इतने मेरे बारे में लंबा चौड़ा बोल रहे हो ना, ये सब पता नहीं मैं हूँ या नहीं हूँ। तो इसने कहा अरे आप अगर इतने अच्छे नहीं है, महान नहीं है, दिव्य गुण नहीं है, तो आप कैसे आम मेरे घर के सामने रख सकते हैं, मैंने आपको कूड़ा करकट डाला। तो पता है ये व्यक्ति क्या कहता है, मुझे नहीं पता मैं महान हूँ या नहीं हूँ, बस मुझे एक ही चीज़ पता है, मैंने आपके घर के सामने पता है आम क्यों रखे? बोला हाँ बताइए क्यों रखा। तो ये वाला पड़ोसी कहता है जिसके पास जो होगा वही देगा ना।
जिसके पास जो होगा वही देगा ना। This is one of the best management. You name it, हाँ, JRD Tata, Ratan Tata, any business conglomerates who were ethically, you know, value based थे, चाहे वो एक शॉप फ्लोर वर्कर ही क्यों ना हो, चाहे वो सीईओ क्यों ना हो, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर क्यों ना, this is what you will give. And to give means to have. अब अगर मैंने शादी इसीलिए की, अगर मैं नौकरी इसीलिए कर रहा हूं, अगर मैं पैसा इसीलिए कमा रहा हूं, ये सब क्यों कर रहा हूं? खुशी के लिए। Correct? Ultimately it is happiness. और हैप्पीनेस को हम दे ही नहीं पा रहे हैं। सामने वाला अगर गड़बड़ करे तो फिर तो हमको गुस्सा करना ही है। क्यों? That is what life is defined as. इसी को थोड़ा सा रिफाइन करना है हमको, रिट्यून करना है, और हमको ये समझना है हम सब बहुत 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 पावरफुल हैं इन सब अच्छे मूल्यों से। बस इसको टैप नहीं किया, इसको एक्सप्लोर नहीं किया, इसको हमने यूज नहीं किया। We don't have the insight of the experience of the power of peace. We don't have the insight of the experience of the power of happiness. पता है हमको कहाँ का insight of the experience है? मम्मी एक बार घर में जा करके एक बार प्यार से बच्चे को बोलती है बेटा टीवी बंद करके पढ़ ले, दो बार कहती है, तीन बार कहेगी, क्योंकि सुनता ही नहीं है। कितना करें, ऑफिस का भी काम करें, वहां का भी प्रेशर हैंडल करें, ऊपर से सुनता भी नहीं है। बच्चा सुनता क्यों नहीं है? प्यार से बोलने से क्यों नहीं सुनता? And finally after half an hour mummy has to get angry. And you know what we have? We all have the insight of the experience of the power of anger. कमाल है। आप है ना यहाँ पर नीचे हमारा शांतिवन है, प्लीज जाने से पहले एक बार वहां जा, जाना। और वहां हमारा ना कैड डिपार्टमेंट है, कोरोनरी आर्टरी डिजीज। टाइम मिलेगा तो मैं सारिका बहन को कहूंगा, don't trust, don't believe what Girish has to tell you. मैंने पहले ही कहा, प्लीज क्वेश्चन एवरीथिंग। आप इवैल्यूएट करो, स्क्रूटनाइज करो, हर परिस्थिति में मेरे हर कंसेप्ट को आप पुट करो। डॉक्टर कलाम का प्रेजेंटेशन मैं आपको दिखाता था, पता है डॉक्टर कलाम क्या कहते हैं? 8 years of research with the Brahmakumaris. Doctor Kalam did not go to Apollo hospital, हाँ, कार्डियोलॉजिस्ट के पास नहीं गए। गुस्सा करिए, फ्री में हार्ट अटैक लीजिए। आप में से कोई डॉक्टर है यहाँ पे? डॉक्टर, मेडिकल डॉक्टर, एमबीबीएस है? Please raise your hand. Sir, too good. मैं आपको पहले जानता हूँ, पहले से? Have I seen you before?
नहीं देख, आप हिंदी नहीं जानते? ओके प्लीज, मतलब मेरा इनके साथ कोई मैच फिक्सिंग नहीं है, इसीलिए पूछ रहा था। आपको ये नहीं लगना चाहिए मैंने इनके साथ भी सेटिंग करके आया हूँ। Sir, according to your medical science, ठीक है ना, I am not an expert in medical science, you are an expert. जब भी मनुष्य गुस्सा करता है for any reason, for good, अन्याय के विरुद्ध, बच्चे को समझाने के लिए, उसका जीवन बताने के लिए, गलती को सुधारने के लिए, for any good reason, please tell me sir, any human being gets angry, उसका बॉडी केमिस्ट्री नॉर्मल रहता है कि डिस्टर्ब हो जाता है? नॉर्मल नहीं रहता है। आपको क्वेश्चन पूछूं, ये बॉडी का फैक्ट्री सेटिंग, आपने तो किडनी नहीं बनाया मेरा, लिवर, हार्ट, लंग्स, दो आंखें, ये this is a beautiful machine, some intelligent creator has made it. इस बॉडी का नॉर्मल नॉर्मल बायोकेमिस्ट्री को डिस्टर्ब करने का अधिकार आपको और मुझे, इनको पैदा करके जीवन को चलाते चलाते इसको डिस्टर्ब करना, ये कहाँ का ज्ञान है? और अल्टीमेटली हम पैसा इसीलिए भी कमा रहे हैं ताकि हम हेल्दी भी रहें, हम मेहनत भी करते हैं, और फिर जीने जीने के चक्कर में हम गुस्सा भी कर रहे हैं। वी नीड टू री, थोड़ा सा हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ना, उसको रीडिफाइन करना बहुत ज़रूरी है। करें, रीडिफाइन करें, सिंपल, ठीक है। मैंने जितना समझा है, happiness is an always phenomena to keep your heart safe, to keep your pancreas safe, to keep your blood pressure safe. Doctor Kalam के साथ आठ साल रिसर्च किया हमने, cardiologist, fitness expert, endocrinologist, eight years of research. DRDO के साइंटिस्ट ऐसे कोई रिपोर्ट को ना ऑनर नहीं करेंगे। And doctor Kalam, the most scientific brains India could have ever produced, after eight years of research, आज हमारे पास लगभग लगभग नौ हज़ार से दस हज़ार एंजियोग्राफी इवैल्यूएशंस हैं। हमारे यहाँ पे World Congress on Clinical and Preventive Cardiology का प्रोग्राम चलता है। जैसे आप लोग इफ्को क्या है ना, वर्ल्ड के अच्छे अच्छे कार्डियोलॉजिस्ट आते हैं। खुश रहिए, ईजी रहिए, सिंपल रहिए, मस्त रहिए, कॉन्फिडेंट रहिए, पावरफुल रहिए, आनंदमय में रहिए। गारंटीड आपके हार्ट ब्लॉक के जैसे रिग्रेस होते हैं। 90% block reduced to 30%. We have angiographic evaluations and world over उसको एक्सेप्टेड है। It was for almost 2-3 years, this project was rated as the best project in the whole world, research project. कितना सिंपल है, खुश रहिए। और खुश या दुख, उसका कारण कौन है?
हाँ, जोर से बोलिए मैं, ठीक है, रिपीट करना। हाँ, मैं, मैं फिल इन द ब्लैंक्स। मेरे जीवन में मेरा टेंशन का कारण, कितना दुखी होके बोल रहे हैं, वो भी खुशी से बोलिए ना, कितना देर से मैं खुशी खुशी बोल रहा हूँ। मेरे जीवन में मेरा गुस्से का कारण, मेरे जीवन में मेरा दुख का कारण। आप बहुत अच्छे हैं, काश आपके घर वाले सुन पाते। आपका बच्चा दो नारियल तोड़ता मंदिर में जाकर और कहता है थैंक यू गॉड, प्रार्थना सुन ली, मम्मी पहली बार अक्कल की बात कर रही है। <laughs> क्योंकि मम्मी घर में आकर बस एक ही डायलॉग बोले, तुम लोगों की वजह से, तुम लोगों की वजह से। तो और यहां क्या डायलॉग बोल रहे हैं, वाह।
एनवायरनमेंट चेंज है ना, घर जाके वही होगा।
मैंने पहले ही कह दिया था सर, सुनते हम सबका है, आप तो एक घंटे बाद बोल रहे हो, मैं तो स्टार्टिंग ही आई स्टार्टेड विद दैट, ठीक है, गुड।
यहाँ का सिखाया हुआ सब नहीं बताएंगे, सेंसर कर देंगे, हमारे काम का होगा वो।
जी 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 जी, चलिए बस एक एक्सरसाइज करते हैं। If happiness is an always phenomena, let us strive to be happy always. ठीक है, दोनों हाथ की उंगलियां ऐसे करिए। This is a lifestyle, हाँ, the style you should wear it all the time. ठीक है, इसको अपने होठों के किनारे रखें। बहुत अच्छा, अब अच्छे लग रहे हैं। ऊपर की ओर थोड़ा उसको पुश करिए, मुस्कुराइए, वेरी गुड। चेहरे को ऐसे ही मुस्कुराता हुआ रखकर हाथ नीचे कर लें, चेहरा ऐसे ही रहने दें, हाथ नीचे। एक बार मैं दिल्ली में प्रोग्राम कर रहा था, एक भाई साहब बैठे थे ऐसे, मैंने कहा sir please put your hand fingers down, he said no. मैंने कहा सर क्या प्रॉब्लम है आपको? बोला हाथ नहीं नीचे करूंगा। मैंने कहा सर हाथ तो नीचे करिए। उन्होंने बहुत अच्छा जवाब दिया, उन्होंने कहा गिरीश हाथ नीचे करता हूं तो चेहरा भी नीचे आ रहा है। मैंने कहा फिर भगवान ही भला करे, ठीक है ना। अगर मनुष्य को अपने मुस्कुराहट पर कंट्रोल नहीं है तो फिर तो फॉरगेट एवरीथिंग। ठीक है, सब मुस्कुरा रहे हैं, आजू बाजू वाले को देखिए मुस्कुरा रहे हैं कि नहीं, और अगर नहीं मुस्कुरा रहे हैं तो अपने जैक की सहयोग दीजिए उनको। आजकल ये भी हाल हो गया है, ठीक है ना, लोग वैसे ही नहीं मुस्कुराते, ठीक है, मुस्कुरा रहे हैं। बस एक छोटा सा निवेदन है, जिस दिन आप घर पहुंचेंगे ना, मान लो आप अभी घर पे ही है, मान लीजिए अगले 24 घंटे तक, the day you reach home for the next 24 hours ऐसे ही रहना।
घर वाले डॉक्टर को बुला लेंगे।
<clears throat> करेक्ट, ये भी गड़बड़ है, पता है। जैसे ही आप मुस्कुराकर घर में एंटर करेंगे ना, अपने बेटे को कहना <laughs> बेटा टीवी बंद करके पढ़ाई कर ले, वो आपको ऐसे देखेगा, कुछ तो गड़बड़ है। Sir, this is height of degradation of human existence. सदा मुस्कुराना इज अबनॉर्मल। हिंदू धर्म की बात बताता हूँ, although I am not here to speak about any religion, but still Hindu धर्म में 33 करोड़ देवी देवताओं का गायन है, करेक्ट? सभी देवी देवताओं का चेहरा देखिए, सो प्लेजेंट।
नहीं आ रहे किसी का।
हाँ,
आप तो नहीं है तैंतीस करोड़ में एक आदमी सवाल ही नहीं है।
मुस्कुराता हुआ श्री कृष्ण का कोई भी फोटो ले लीजिए सर,
नहीं, तैंतीस करोड़ देवता ही नहीं है, तैंतीस प्रकार के देवता हैं और वो सारे हमारे शरीर में हैं।
ठीक। चलिए एक देवी देवता के 33 करोड़ छोड़ दीजिए, उनका मंदिर में चेहरा कैसे है? बस पता है घर वाले क्या चाहते हैं, मम्मी स्माइलिंग मम्मी हो, ब्यूटीफुल मम्मी हो, स्वीट मम्मी हो, पापा इंस्पिरेशनल हो, मोटिवेशनल हो, पावरफुल हो, बस इतना ही तो चाहते हैं। इफ्को के मैनेजर पप्पा नहीं चाहिए हमको, I want my original daddy back.
आजकल तो चिढ़ने लगते हैं लोग।
अब ऐसे करेंगे तो प्यार भी करेंगे सर
काम हुआ है ना, चिढ़ बोले तुम तो रिटायरमेंट के बाद आना मत घर पे, यहीं रहना।
जी। तो आपने कर्म ही ऐसे किए सर, ठीक है ना? आप ही कह रहे थे कर्म ही हमारा सुख का आधार है, ठीक है ना? अब विद ड्यू रिस्पेक्ट बोलिए ब्रदर।
मुस्कुराने की एक्टिंग से क्या इनर हैप्पीनेस आ जाता है?
कभी नहीं, ये is just symbolic. What I am trying to say is be happy within. और आपकी खुशी का आधार, हाँ तो बस आप एक्टिंग करो या खुश रहो, ये भी आपके ही हाथ में है। So you decide how do you want to live, what's your style. वो जैकेट क्यों पहना है सर, कुछ और भी पहन सकते थे, it was your choice. So I choose, this is just symbolic. आपको हाथ से ऐसे नहीं करना है। कहते हैं the face is the index of the mind. आपका चेहरा मन का वो दर्पण है जो बताता है कि अंदर क्या चल रहा है। तो खुश रहिए। आजकल तो हालत ये हो गई है कि इसके बिना हो ही नहीं रहा, इसीलिए it was just symbolic brother.
आपने कहा था कि हम सिचुएशन पे डिपेंड नहीं करना चाहिए, हम पे डिपेंड करना चाहिए। तो जैसे एक सिचुएशन बताई आप एक हाइपोथेटिकल कि सपोज मेरी मदर या आपकी मदर का एग्जाम आ जाता है और बताते हैं, उसी उस सिचुएशन में कैसे हैप्पी रह सकते हैं?
करेक्ट. मैं एक प्रश्न पूछ, ब्रदर पूछ रहे हैं कि अगर माँ को कुछ तबीयत खराब हो जाए तो कैसे खुश रहें। मैं ये पूछना चाहता हूँ, किसी की तबीयत खराब होने पर दुखी होते हैं, ये किसने सिखाया?
तो ऑटोमेटिक हो जाता है।
<laughs> सर, सर बहुत स्मार्ट है। हाँ, लाइफ के लॉज को खुद डिफाइन करके बोलते ऑटोमेटिक है। किसने कहा सर? हाँ जी, बहुत अच्छा, मैं आपको बताता हूँ। पेन इज अ फंक्शन, ये भी ना डॉक्टर कलाम कहते हैं, what we have done unfortunately is pain is a function of the mind and the body. It's a beautiful combination. Physical pain, physical pain पे भी खुश रहा जा सकता है। It is how you decide to be within. आपको मैं एक एग्जाम्पल देता हूँ। तीन तंत्र, एक राजतंत्र। पहले जमाने में राजा का प्रजा पर संरक्षण था। फिर प्रजातंत्र, प्रजा का प्रजा के चुने हुए प्रतिनिधियों द्वारा प्रजा प्रशासन, by the people for the people, blah blah blah. दो तंत्र के चक्कर में एक तंत्र भूल गए और वो है स्वतंत्र। I told you what's happening within me, there should be only one person who should determine. आपको एक उदाहरण देता हूँ, वैसे तो टाइम नहीं है, it's already over. Arunima Sinha, check करना, 26 साल की महिला was thrown out of a running train. She was left unattended for 9 hours. Government of India said, एक पाँव कट चुका था, offered her 25,000 rupees compensation. कहती है official spokesperson government of India का, कहता है झूठ बोलती है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि लड़के ने उसको धक्का मार दिया था गोल्ड चेन खींचते वक्त। बहुत ध्यान से सुनिएगा। This happened in 2011, April 2011. दो साल के अंदर Arunima Sinha goes on to become the world's first women amputee in the world to scale 8,848 meters. बिना एक पाँव के, आज तक किसी ने नहीं किया। इस महिला के पास 4 दरिंदों को जिंदगी भर गाली देने का चॉइस था, पुरुष जाति से जिंदगी भर नफरत करने का ऑप्शन था, भारत सरकार को मरते दम तक गाली दे सकती थी, अपने किस्मत को रो सकती थी, भाग्य विधाता भगवान को कोस सकती थी, but she didn't. She used her entire inner energy into doing something great. All India Institute of Medical Sciences New Delhi के बेड में ट्रीटमेंट चल रहा है, वहाँ रहकर उसने बचेंद्री पाल को कॉल किया और कहा मैं माउंट एवरेस्ट चढ़ना चाहती हूँ। Bachendri Pal, the first Indian woman to climb Mount Everest. उसने कहा तुम ये सोच रही हो ना, ये मेरा नहीं है, मैंने कहानी नहीं बनाया है, आपको मैं यूट्यूब लिंक देता हूँ। She has scaled 7 top mountains in the world. Mount Everest ही नहीं, 7 टॉप माउंटेन्स। और भारत सरकार ने सिक्सटी एट्थ रिपब्लिक डे में विराट कोहली, दीपा कर्माकर के साथ, दीपा कर्माकर जिम्नास्ट के साथ अरुणिमा सिन्हा को पद्मश्री से सम्मानित किया। कहाँ 25,000 रुपए और कहाँ पद्मश्री। और जब भारत सरकार ने उसको 25,000 रुपए ऑफर दिया था ना, you know what she said from the hospital bed, भिखारी नहीं हूं, I refuse to accept your 25,000 rupees. Look at the self respect, look at the power, the will power. इस महिला के पास कम्युनिकेशन पावर नहीं था, ब्यूटी पावर नहीं था, इंटेलेक्चुअल पावर नहीं था, मनी पावर नहीं था, नेटवर्किंग पावर नहीं था, बस ओनली वन पावर, The will power. Bharat सरकार ने कहा हम क्या कर सकते हैं आपके लिए, ये कहती है मैं एक इंस्टीट्यूट बनाना चाहती हूँ, लैंड का खर्चा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, कंस्ट्रक्शन का खर्चा government of India, Padmashri and lot of citations. There is only one person who can make your life better and that is you. इस शक्ति को पहचानना है। आएंगे प्रॉब्लम्स, डिफिकल्टीज आएंगी, उस परिस्थिति में भी। माँ को कैंसर है ना, मैं अपने जीवन का उदाहरण देता हूँ। माई रियल, मतलब मेरी mother really died out of cancer. मेरे डॉक्टर ने उनको तीन महीने का टाइम दिया था। मैंने डॉक्टर को बस एक ही प्रश्न पूछा, doctor will you do your best? He said yes Girish. मैं जब बाहर निकल रहा था Tata Memorial Cancer Research Hospital से, तो वो डॉक्टर ने मुझे पूछा, Girish will you do your best? Thanks to Brahmakumaris, thanks to meditation, thanks to inner power. मैंने कहा सर बेटा हूँ, जान लगा दूंगा। अब मुझे नहीं पता था क्या करना है, बोल तो दिया। घर में आकर के यहाँ पे जो ईश्वरीय सत्य ज्ञान है, the second day मेरे को, मैंने पढ़ा उसमें, बच्चे सदा मुस्कुराते रहो। मुझे लगा शायद यही भगवान चाहता है मुझसे। मेरी माँ कब तक जिंदा रहेगी, कब मरेगी मुझे नहीं पता, लेकिन एक चीज़ मेरे हाथ में था, कल तक भी रहे या छः महीने तक भी रहे, उसको खुश रखने की जिम्मेवारी मेरी थी। How long she would live I had no control, but how she would live was my you know challenge. उनका लाइफस्टाइल को हैप्पी लाइफस्टाइल बनाने का मैं जान लगा दूंगा। पता है मैंने क्या किया? मैंने और मेरे भाई साहब और मेरे जो घर वाले थे, we celebrated. हम लोग इतना मस्ती करते थे, इतना खुश रहते थे। और मेरे जो डॉक्टर थे अग्रवाल, मिस्टर अग्रवाल, उन्होंने कहा था तीन महीने से ज़्यादा जिंदा नहीं रहेगी ये माँ। पता है वो तीन साल तक जिंदा रही। एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ, ये माँ को पता चल गया था इनको कैंसर है, ये जाने वाली है। बेटे का उतरा हुआ चेहरा देखकर ये ज़्यादा जिंदा रहना चाहती थी? You can not make somebody happy by being not happy. अरे वो वैसे ही मर जाती थी। पता है वो क्या सोचती थी? जल्दी से हे भगवान मुझे उठा ले, मैं इन बच्चों के चेहरे का दुख नहीं देख सकती, मेरे कारण ये दुखी है। हर माता पिता अपने बच्चे के चेहरे में क्या देखना चाहते हैं? ओ my God, then do it. क्यों नहीं हम खुश रह सकते? हमको पता नहीं कोई एलर्जी है शायद खुश रहने का। ये हिसाब है ना, बहुत गलत मॉडल्स है। मुस्कुराएंगे, बस एक दो एग्जाम्पल दे देता हूँ, ठीक है। साहब ने कहा पेन होगा तो होगा कि नहीं होगा। एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। आप गाड़ी चला के जा रहे हैं मान लीजिए अपने अपने शहरों में, I take one more minute, ठीक है। गाड़ी चला के जा रहे हैं आप, तो रो-, रोड ट्रैफिक रूल्स तो आप जानते ही हैं, लोग कितना फॉलो करते हैं, ठीक है ना। बस ऊपर से ओवरटेक करना ही बचा हुआ है, बाकी कहीं से भी व्यक्ति ले सकता है इंडिया में, ठीक है। आने वाले समय में शायद वो भी पॉसिबल हो सकता है, <laughs> वो भी हो सकता है, ठीक है। So you are driving down from your office to your home, ठीक है। मान लीजिए आप चला के जा रहे हैं, पीछे से गाड़ी आके टक्कर मार देते, आपकी कोई गलती नहीं है, the entire fault is the other person
मेरी गाड़ी में मारा था चार महीने, मेरी रेड लाइट पे खड़ा, रेड़ी चला के आ रही और उसका मार दिया।
actually. जी हाँ, जी, तो पता है आपको क्या करना है? एक मिनट होल्ड कर लीजिए, ठीक है। मुस्कुराना, गाड़ी से नीचे उतरना, पीछे वाले ड्राइवर के पास जाना। वो थोड़ा घबराया हुआ होगा, पता नहीं अब how you would react. Madam, react and response में बहुत अंतर है। This is my independent decision, अगले 24 घंटे तक मर जाऊंगा, मिट जाऊंगा, कोई माई का लाल हो चाहे कोई माई की लाली हो, ठीक है ना। This is my choice and it is my fundamental right. आप नुकसान करवा सकते हैं, आप गाली दे सकते हैं, आप मेरे शरीर को नुकसान पहुंचा सकते हैं, but what is happening within me, there should be only one person who should determine and that is me. पीछे वाले ड्राइवर के पास जाके तीन महावाक्य उच्चारण करना। <clears throat> पहला, मुस्कुरा कर पीछे वाले ड्राइवर को कहना, <laughs> भैया चोट तो नहीं लगी आपको? वो ऐसे करके आपको घूर के देखेगा जैसे आप धरतीवासी ही नहीं हो। You have descended from some other planet. मैंने आपका टक्कर मारा, आपको नुकसान पहुंचाया और आप मेरा हेल्थ का पूछ रहे हो। Go with the second statement, मुस्कुरा के उसको कहना, <laughs> भैया क्या टक्कर मारी है आपने, हाँ हाँ अभी तो कंफर्म्ड हो गया होगा कि you are not from planet earth, ठीक है, 100%। तीसरा स्टेटमेंट कहना उसको, ठीक है। ये तीसरा स्टेटमेंट कहने से ही ईगो को थोड़ा सा शीतल जल, क्योंकि मैं राइट हूं, राइट होने का भी गुस्सा है, राइट होने का भी अहंकार है। तीसरा स्टेटमेंट पीछे वाले ड्राइवर को कहना, <laughs> भैया, मुस्कुरा के कहना, भैया तुझे मैं नहीं छोड़ूंगा। इतना ही तो कहते हो ना, इतना ही तो कहते हो ना, यही तो कहना है कि तेरे को छोड़ूंगा नहीं, तेरे को गाड़ी चलाना नहीं आता है, तेरे को दिखना दिखता नहीं है क्या, अब इतना सारा नुकसान पहुंचा दिया, पता नहीं तेरे को ड्राइविंग लाइसेंस कहां से मिल गया है। मैं पूछता हूं इसी चीज को मुस्कुरा के कहिए ना, तुझे मैं नहीं छोड़ूंगा, पुलिस कंप्लेन करूंगा, यहाँ का जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है वो मेरा बचपन का यार है, तुझे तो हम छोड़ेंगे नहीं, मरते दम तक पाई पाई जो तूने नुकसान पहुंचाया ना, I will not leave you. चले पुलिस स्टेशन, और रास्ते में जाते जाते 10 रुपए की चाय भी पियेंगे, पैसा तू देगा, बाकी वो उसमें से सेटल कर लेंगे टोटल अमाउंट में से। मेरा बस एक ही प्रश्न है, कुछ भी हो बाहर, अंदर की स्थिति ये आपके हाथ में। आपका बच्चा वापस मुस्कुराता हुआ हीरो पप्पा को मिलना चाहता है और वो देखता है कि किसी ने आपके पप्पा का गाड़ी को जबरदस्ती चोट पहुंचाया है, but my papa is rock solid, he is always smiling. कल की डेट में मैं एग्जाम में थोड़ा कम पढ़ूंगा ना या कम फेल, फेल भी हो जाऊंगा ना, आपके पास आऊंगा, पापा मैं आपके जैसा बनना चाहता हूं। वो डिप्रेशन में नहीं जाएगा, फ्रस्ट्रेशन नहीं होगा, वो आपके जैसा बनना चाहेगा। लेकिन हम जब ऐसे फ्रस्ट्रेट करते हैं तो हम सिखाते हैं कि आपके मन के मुताबिक अगर कोई चीज ना हो ना तो ये स्वाभाविक है, ऑटोमेटिक है, ये हमारा अपना मन गढ़ंत कंसेप्ट है। ऑटोमेटिक तो खुशी भी हो सकती है। बस एक लास्ट स्टेटमेंट कहता हूं, गुस्सा करते हैं ना, भले कभी-कभी ही करते हैं, कभी कोई गाड़ी आके आपका टक्कर पहुंचा देना और कोई मुझसे पूछे आपको गुस्सा क्यों नहीं आ रहा है, तो पता है क्या कहना? <laughs> मैं खुशी कर रहा हूं। जब गुस्सा कर सकते हैं तो खुशी भी तो कर सकते हैं। आपको कोई प्रॉब्लम है क्या? और फिर लोग है ना, पता नहीं कौन सा क्या बोलते फंडा पास कर देते, अब नॉर्मल है। गुस्सा कर सकते तो फिर खुशी भी कर सकते हैं, शांति भी कर सकते हैं। जब कोई टक्कर मारे तो उस वक्त है ना शांत रहना। हम है ना कभी भी गुस्से को ढूंढते नहीं हैं। और कोई मुझसे पूछता तुम ऐसा क्यों खड़ा हुआ है, गुस्सा क्यों नहीं करता, तो मैं कहता हूं गुस्सा करने की कोशिश कर रहा हूं लेकिन हो नहीं पा रहा है। शांत रहने की कोशिश कर रहा हूं लेकिन सर हो नहीं पा रहा। पॉजिटिव रहने की कोशिश करता हूं लेकिन हो नहीं पा रहा। पापा कैसे मैथमेटिक्स में फेल होकर के जिसको मैंने पढ़ाया, जिसको मैंने सपोर्ट किया, जिसको मैंने हेल्प किया, वो पास हो गया और मैं फेल हो गया, और आप बोलते कैसे खुश रहूं। पता है वो क्यों ऐसा क्वेश्चन पूछ रहा है? क्योंकि उसने बचपन से लेकर अभी तक देखा है आपके मन के मुताबिक ना हो तो रोना ही स्वाभाविक। उसको चेंज करिए। And that spirituality, spirituality is not about anything else. It's about making your and my life better than what it is today. So that I'm not having heart attack, blood pressure नहीं चढ़ेगा, diabetes नहीं होगा. It is so beautiful. मुस्कुराएंगे थोड़ा तो मुस्कुराइए। चलिए, thank you so much friends, I really enjoyed interacting with you. आप यहाँ के हर सेशंस को इसी तरह एंजॉय करें। जैसे सर ने कहा, ये यहाँ का वातावरण, यहाँ का वातावरण ऐसे कैसे बना है, यहाँ के लोग जो रहते हैं, आप यहाँ के एक एक वाइट एंड वाइट को ऑब्जर्व करना, इतने सारे लोगों का भोजन, खाना पीना, ट्रैवलिंग, अकोमोडेशन, सब चीज, लेक्चर्स, बट उनका चेहरा देखना, वो भी वही सब कर रहे हैं जैसे हम अपने परिवार में करते हैं, लेकिन बड़े प्यार से, खुशी। They are in an awareness कि I am a spiritual personality, और मुझे आपको खाना ही सिर्फ नहीं खिलाना है, उसके साथ में खुशी, सम्मान, प्यार, रिस्पेक्ट, दैट्स अ लाइफस्टाइल। कपड़े, जूते, वॉच, घर, गाड़ी, ये भी एक स्टाइल है। आज यहाँ से भी एक स्टाइल लेकर के जाना। Come what may, always be happy is my fundamental right. Thank you. बस एक शायरी सुनाता हूँ, then we'll sit for meditation for one minute. मैंने नहीं लिखा है, क्या खूब किसी ने लिखा है। जिंदगी तुझसे हर कदम पर समझौता क्यों किया जाए, क्योंकि कभी-कभी कॉम्प्रोमाइज़ भी करना, सामने वाला गलत है फिर भी मुझे शांत रहना पड़ता है, झुकना पड़ता है, चुप रहना पड़ता है, क्योंकि सामने वाला बड़ा है, पावरफुल है। जिंदगी तुझसे हर कदम पर समझौता क्यों किया जाए? शौक जिंदगी का है मगर इतना भी नहीं कि मर मर के जिया जाए। समझौता करना तो मरने जितना है। जिंदगी तुझसे हर कदम पर समझौता क्यों किया जाए? शौक जिंदगी का है मगर इतना भी नहीं कि मर मर के जिया जाए। जब जिलेबी की तरह उलझ ही रही है ए तो जिंदगी, जब जिलेबी की तरह उलझ ही रही है ए तो जिंदगी, तो क्यों ना तुझे चाशनी में डुबो करके ही मजा लिया जाए। So it is up to you how you make your life very beautiful. Brother, I'll meet you personally because we are running short of time. चलिए, thank you, आप सबका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। ओम शांति। एक बार और
जोरदार तालियों के
थैंक यू.
ओम शांति। जोरदार करतल ध्वनि के साथ हम भाई साहब का दिल से धन्यवाद करते हैं।